Hey everyone, मेरा नम मुहमद नदीम है और आप देख रहे मेरा YouTube चैनल Know Your Car with मौहमद नदीम So guys, thank you so much आपने मेरे चैनल पे विजिट किया एक request है, अगर आप चैनल पे नए है तो please पूरा चैनल विजिट करिए इसमें आपको काफी सारे informative वीडियोस मिलेंगे जो day to day basis में आपको आपकी वहिकल के features एकदम simple way में समझने में और उनको use करने में help करेंगे यह सब features देखने के बाद अगर आपको वीडियोस useful लग रहा है तो again एक request है, please मेरे चैनल को subscribe करिए और वीडियोस को like करिए तो जैसा कि आपने आज का caption देखा, आज हम लोग बात करने वाले हैं Fortuner में, Krista में, Legender में या आप गाजू racing sports बोल दो Fortuner का यह सब variants में, यह सब model में आप YouTube को कैसे देख सकते है vehicle के display screen पे, तो एकदम simple step है यह मैं आपको करके बता देता हूँ इसमें आपको कुछ भी अगर doubt रहेगा, आप comment करिए, definitely उसका भी मैं answer आपको कर दूँगा तो चलिए वीडियो को start करते, तो सबसे पहले यहाँ पे आपको करना क्या है आपको menu में जाना या आप audio में directly जा सकते, audio में जाने के बाद audio में जाने के बाद आपको यहाँ पे Miracast का option मिल रहा है तो जीहा दोस्तो Miracast यानि के screen mirroring करके आप लोग अपना phone से YouTube यहाँ पे मतलब phone का display यहाँ पे pair कर सकते और उसके बाद YouTube देख सकते तो सबसे पहले आप देख सकते यह permission मांग रहा है वाइफाई on करने का यहाँ पे फोन पेर होगा अब उसके बाद मैं मेरा यहाँ पे Samsung phone यूज़ कर रहा हूँ Samsung में एक feature आता है जो आप सब लोगों को पता है Smart View अब मैं यह Smart View जो है एक सेके मेरा गलत क्लिक हो गया Smart View पे मुझे क्लिक कर देना है Smart View पे जैसे ही मैं क्लिक करूँगा यहाँ पे भी system ने जो Miracast को ढूंडना चालू कर दिया है वो आ गया है और यहाँ पे आप देख सकते हो Car Multimedia दिग गया है तो इससे मुझे बस permission देना है Start Now कर देना है जो मैंने अब भी कर दिया जैसा कि आप देख सकते हैं अब यहाँ पे वापिस से permission मांग रहा है accept कर लेना है आपको आपने जैसी phone की permission को accept कर लिया आप देख सकते है connection यहाँ पे बिल्कुल seamlessly start हो गया और मेरा phone जो यहाँ पे mirror हो गया अब मुझे करना कुछ नहीं है मैं उज़े directly YouTube पे जाना है वीडियो प्ले कर देना है तो वीडियो जैसी मैंने प्ले कर दिया आप देख सकते हो screen जो यह छोटा है तो मुझे कुछ नहीं कर देना है बस phone का जो screen है उसे rotate कर देना है phone का screen जैसी rotate कर दूँगा आप देख सकते हो full display यहाँ पे YouTube आपको देखने मिल रहा है तो यह आप देख सकते हो यहाँ पे और जो latest technology शोकेस किये हमारे मिनिस्टर ने रोड ट्रांस्पोर्ट के मिनिस्टर नितिन गटकरी खुद ने launch किये वह technology के बारे में भी आज हम लोग यह वीडियो में बात करेंगे तो सबसे पहले हम लोग समझते so hope आपने देख लिया कितना seamlessly यहाँ पे फोन जो है वो पैर हो गया है इसमें कोई भी इशू निये difficulty ने एकदम directly हो गया अब यह इतना seamlessly मैंने जो notice observation किया है Samsung में होता है कुछ phones जिसमें आप Miracast के application डाउनलोड करते है externally उसमें थोड़ी बहुत difficult आ जाती है बाकि अगर आपके पास Samsung phone है तो बहुत smoothly हो जाता है दूसरे phone में भी हो जाता है बट इतना seamlessly होता नहीं है so hope आपको वीडियो यहाँ तक की clear है तब इसमें एक important information यह अगर handbrake activated है और आप parked है तो ही यह वीडियो आप यहाँ पे देख सकते हो driving vehicle में drive करते हो आप यह वीडियो यहाँ पे देख सकते है नहीं हो due to safety reasons so hope आपको वीडियो clear है इसमें आपको कुछ भी अगर doubt है आप comment करिए definitely इसका भी answer मैं आपको कर दूँगा thank you so much